गुड मॉर्निंग, नमस्कार, श्वागत आपका हमारी चैनल जी एस्टड़ी 94 में और दोस्तों में आज तो दोस्तों एक फिर लेकर आए हैं देनिक जागरन के मुख प्रिष्ट का भाग जी से आप एडिटोरियल या संपातिक के नाम से जानते हैं तो बारे में आज यहां पर हम चर्चा करेंगे तो यहां पर लिखा इसलामी जगत की हिंसा पर मौन तो इसलामी जगत का मतलब होता है जतने भी गल्फ कंट्री मतलब इसलामी करास्ट है ठीक है जहाँ पे सबसे ज़्यादा प्राथमिक्ता दी जाती है मुसल्मानों को इसलाम जैसे धर्म को ऐसे जगहों को आप इसलामी जगत कह सकते हैं इसलामी देश कह सकते हैं ठीक है तो वहाँ पे देख सकते हैं इमाम देशों में कई सालों से ग्रह युद्ध चल ला है ऐसी चीजों पर भी लोग मौन क्यूं है उसके बारे में हम डिसकस करेंगा जहां पर तो चलते हैं आगे और दोस्तों यह होना भी चाहिए आपने देखा होगा कि 2013 में या 14 में आज इस पकार से सिविल बार चालू हुआ था इराक सीरिया में वो काफी मलब ऐसी जो हरकते हैं जो असलामिक रास्टों या वहां के लडाकों के दौरा किया जाता है वो कहीं कहीं मानवता को सरमशार करता है आखिर कैसा किसी का ऐसा धर्म हो शकता है कि अपने धर्म को महान बनाने के फिराक में दूसरे धर्म के लोगों को जिस कुरूरता अबर बड़ता के साथ काटा जा रहा था मारा जा रहा था आपने देखा होगा जो कि गलत है हमास इसराइल के बीच लड़ाई फिर सुरू होती दिख रही है क्योंकि इसराइल की नई सरकार ने का कर गाजा पट्टी पर बम बरसाएं की हमास की उड़ से उसके इलाके में आग लगाने वाले गुबारे छोड़े जा रही है तो आप देख रहे हैं जिस तरशे फिलिस्तीन और इसराइल के बीच आज से नहीं यह लड़ाई आज की नहीं है देखिए जब इसराइल जैसे नहीं रास्ट को ब्रिटेन और अमेरिका जैसे देश के मदद या सहयोग से बनाया गया था उसके बाद जो फिलिस्तीन थे उन्होंने कहा कि हमारे जो रीजन है जो हमारा देश है उसका एक खंड करके आप ऐसा निर्मान क्यों करना है देखिए ये मातर फलिस्तीन या इसराइल की बात नहीं है ऐसे तमाम देशों में बिटेन के लोगों ने वहाँ पे बाटा ठीक है कुछ चीजें मुसल्मानों को दे दिया आप देख सकते हैं भारत जैसे इस्तिती में भी आप यहाँ पे इंप्लिमेंट कर सकते हैं कि मुस इसमीर को लेकर जो मुद्दा है आज भी बहुत ही संग्वेजन सील आप इस बात को जानते हैं इसी के साथ इसलामी जगत में इसराइल के खिलाप आवाजें उठनी सुरू हो गई हैं अब आप देख सकते हैं कि फिलिस्तिन जो पूरी तरशे या फूर उसके जो इर्द ग देश है तो इस समय जो है उसकी खिलाफ जो मुस्लिम कंट्रीज हैं इसलामी देश हैं वो आवाजे उठाने स्टार्ट कर दी हैं लेकिन यही आवाजे तब खामोस रहती हैं कि जब पाकिस्तान में मार काट मची होती है इन दिनों अफगानिस्तान के हालात फिर बहुत खर होती है तब यह जो मुस्लिम कंट्री हैं इसलामिक जगती यह खामोस क्यों रहते हैं असित तमाम तरह के आनमस्ट अटैक कराए गए हैं आतंकवादियों के माध्यम से तालिबानियों के माध्यम से भारत के उपर अफगानिस्तान के वहां के लोगों के उपर ठीक है पर त बितों ने आवाजें उठानी चाहिए या फिर बस आज इसलिए उठाई जा रहे हैं कि भाई एक मुस्लिम देश हमारा पीडी था यहुदियों के कारण तो चले हम थोड़ा सा उसे मदद करें शहयूग करें वास्तों में वहाँ इद के बाद से हालात खराब होते जा रहे हैं शाद ही कोई दिन ऐसा जाता हो जब बड़ी संख्या में निर्दोष निहत्य मुशलमान ना मारे जाते हूँ बीते दिनों तो पांच पोलियों कारकरता को भी मार डाला गया पिछले महीने काबूल में एक स्कूल पर बमों से हमला कर 90 स्कूली लड़कियों और अन्य लोगों को मार डाला गया था किन्तु आश्या रहे कि अफगानिस्तान का संहार दुनिया के मीडिया में कोई खास सम आश्या नहीं बता नहीं बनता अब आप सोचिए जस देश में इतनी कुरूरता और निर्ममता के साथ हट्याएं की जा रहा है इतनी बृट्यालिटी मर्डर हो रहा है वहाँ पे इसलामिक जगत क्या कर रहा है क्यों भाई इनके खिला फत्वा जारी नहीं करते हैं क्यों ऐसी सक्षा को देने वालों को ऐसी बिचारों को प्रगट करने वालों को जन्म देने वालों को जिन्दगी भर के लिए अपने समास से अपने देश से अलग क्यों नहीं करते हैं ये देखिए बहुत बड़ी बात है आज इस तरह से पिछले 20 साल से हिंसा हो रही है अफगा भर के मीडिया में कई दिन चलते रहा ऐसा विच्चित भेंगापन क्यों क्या किवल इसलिए क्योंकि अफगानिस्तान में सैक्डू निर्दोष मुसल्मान की हत्याएं मुसल्मानों नहीं की आपने देखा होगा कि अरे सब छोड़ो यार मैं आपको बता दू उन्होंने किया जो भाई सुन्नी में बिलीब करते दे ठीक है इसलिए सिया जिस बिचार को जिस ब्यक्ति भी से उसको मानते थे उनको मार दी है तो आज इस्तिती जानते हैं हिंदू मुसलिम की बात नहीं हो रही है जो मुशलमान है एक राष्ट में जिस तरह से आपस में इक पीड़ी था वो गलत है केवल अफगानिस्तान में ही बच्चे और महिलाएं हिंसा का सिकार नहीं बनते है ऐसा और देशों में भी होता है जहां मुशलमान ही मुशलमान की हत्या करती है आपने देखा होगा कि दोस्तों कुछ साल पहले जो सीरिया और इराक में अपने धर्म को महान बताने के चक्कर में लागों निर्दोसों को मारा गया अन्य धर्म की लोगों का सर कलम किया गया आपने देखा हो कई सारे वीडियो फुटिश सोसल प्लेटफार्म पे मतलब आते रहते थें जिसमें इतनी निर्मम तरीके से हत्याएं की गई ब्लेट से उनका सर काटा गया मतलब आप सोच नहीं सकते है चीक है आप देख लेंगे तो खाना नहीं खा पाएंगे और उसमें कौन था क्या कोई सिख था कोई हिंदू था कोई शाई था नहीं एक मुसल्मान दूसरे मुसल्मान की हत्या कर रहा था या एक मुसल्मान किसी दूसरे अन्य धर्म वालों की हत्या कर रहा था कुछ वर्स पहले पिशावर पाकिस्तान में एक स्कूल में टाइम बम लागार कर तरीके तालीबान ने सौ सदिक स्कूली बच्चों और उनकी अलामा अनेक सिचकों करमचारियों को माड डाला था इस चीज के बारे में भी आपने देखा होगा कि तालीबान की लोगों ने अफगानिस्तान में और कई बारती ये घटना मिलिये पाकिस्तान में भी कैसे मान अबं बन कर जाकर उड़ा दे रहे हैं कहीं स्कूल उड़ा दे रहे हैं कोई परिसर उड़ा दे रहे हैं तो ये सारी दिक्कतें कहां से आ रहे हैं आप भी थोड़ा सा विचार भी मिर्श करिए चीज़ों को देखिए आज पूरी दुनिया में यदी आसान्ती है तो कौन कर रहा है जब तक आप मदर्से के सिक्षा देखिए मदर्से के सिक्षा है कि यदी मैं बात करूं तो सही है जो भी तालीम देते हैं वाके मौलवी कोई भी अनलाफ फिल अक्टिविटीज में सामिल हो जाओती ये गलत है वहीं साब था मिर्ट तक बच्चे मुसल्मान थे तता मारने वाले भी मुसल्मान मस्जिदों पर हमले कर सलाना असंग के निर्दोस मुसल्मानों को मार डालना पाकिस्तान में भी नियमी थै बलुचिस्तान के सिया नेता सेद दाउद आगा के अनुसार हम तो बस कबर खुदने वाले समुदाय बन गए हैं वे हमारी मस्जिदों के शाम ने आ कर मार डालो के अवहान करते रहते हैं आग में भी कुछ वर्स पहले इसलामिक स्टेट ने एक कैद खाने पर हमला कर सभी सियाओं को सोचिए चुनकर ट्रकों में भरा उनकी संक्या 6679 थी उनने एक सुनसान अस्थान ले जाकर गोली मार डी गई यानि एक बार में लगबख सास्तों मुसलमानों को मार डाला गया यहीं पर वे द्रिश भी याद करें जब छोटे चोटे अबोध मुसलिम बच्चों को टाइम बम से लैस कर मत्पूर जगहों पर रिमोट चात्म घाती भी स्पोट कराए गएं गत्थ दो दस्कों में ऐसा कई देशों में हुआ है बाप सोचिए क्या अपने महान को अपने धर्म को महान बनाने के चक्कर में इनसान इतना अंधा हो चुका है कि ओ माना होता संस्कृति किसी दूसरे के परिवार को समझ नहीं पा रहा है तो ये अज्यानता ही है धर्म देखिए धर्म के लिए इनसान बना है या इनसानों के लिए धर्म बना है धर्म इनसानों से महान नहीं हो सकता धर्म सिधा सिधा एक आपकी सब्विता एक आचलन है जिसमें आप फिलक्सिबिल्टी महसूस करते हैं कमफर्ट महसूस करते हैं वो चीज़ आप मानते हैं भाई यदि आपको कमफर्ट होता है जिन्स पहनने में तो जिन्स पहनी है आपको कमफर्ट होता है धोती पहनेए तो यह आपके स्वक्षा को बनने उबर करता है कोई दबाओ करके यदि आपको जबर्दस्ती कहेगी फला धर्म अपना लो ये कर लो तो वो तो गलत है ऐसे कार सदर्व जिहादियों नहीं किये दोस्तो जिहादियों उन्हें भी कभी कोई हाय तौबा नहीं मची कि बेचारे निर्दोष मुसल्मान मारे गए यूरोप अमेरिका तो दूर खुद मुसलिम देशों में भी इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं होती नहीं कभी मानो दिकाव दोग के प्रचारक उस पर सिर्धुनते नजर आते हैं सभी प्रचारे नहीं सुनी बन रहे हैं रहती हैं यहां जो लेखक है जो राइटर हैं जिन्होंने आज का एडिटरियल लिखा उनका सबसे बड़ा उद्धिश यही है कि आखिर जब कोई मुसलिम कंट्री में मुसलमान ही वहां के लोग का सोसन करता है अनिर्मम तरीके सत्या कर मां के सहों को खंडित करता है मानवता को सरमशार करता तो ऐसे ने मुसलिम जगत कहां रहता है क्यों नहीं यह सक्षाय को है मुसलिम देशों के साथ सकतित लिब्रिल मुसलिम बौधिक नेता आदे भी इस पर कुछ नहीं सोचते हैं कभी किसी को इन नियमित संहारों पर स्चिंता करते नहीं देखा सुना जाता जो मुशलमानों द्वारा दूसरे मुशलमानों का होता है ऐसी चुप़ी का मुख कारण है इसलामी मतवाद का बचाव करना यदि लड़कियों के स्कूल ब्यूटी पारलर अस्पताल आदी पर जिहादी हमलों का बिसलेशन होगा तो यह सामने आएगा कि वह सब इसलाम के नाम पर ही किया जाता है इसलाम के अनुसार 11-12 वर्स की आईउ के बाद लड़की अकेले घर से बाहर नहीं निकल सकती तब लड़की को परिवार के ऐसे पुरुष के साथ ही बाहर निकलना है जिसके साथ साधी मना हो जैसे पिता सगा भाई यादी यही फाइदा एक आदा साधी सुदा मुस्लिम इस्तरियों के लिए भी है किवल उम्र दराज इस्तरियों को इससे छूट है जो बच्चे पैदा करने की आईउ पार कर चुकी हो इसलिए तालीबान या इसलामिक स्टेट लड़कियों के स्कूलों कालेजों पर हमला करते हैं क्योंकि उनके हिसाब से लड़कियों का ऐसे लड़कों के साथ होना इसलाम विरुद है जिन से उनकी साधी मना न हो इसी कायदे से लड़कियों का स्कूल जाना बाहर काम करना मैत्री संबंद बना नादी वर्जित है जो मुस्लिम लड़की स्तरी अकेले घर से बाहर उस्कूल अस्पताल या अफिस जाने के लिए भी निकलती है तो वो इसलामी कायदों का उलंगन कर रही होती है उन्हें दंडित करना इसलामी नजरिये से जाय जाय यही तालिबान या इसलामी के स्टेट के दस्ते करते हैं वे इसलाम को लागू करने के लिए मुसलमानों को मारते रहते हैं चाहे उस का रूप जो भी हो उदारन के लिए इसलाम इस्तरियों को सजने सबरने की भी मनाही करता है इसी करण तालिबान अपने सासन या प्रभावाले इलाकों में ब्यूटी पारल को नस्ट कर देते हैं तालिबान या इसलामिक स्टेर जैसे देशों के अनुसार कई मुद्दों पर दुनिया भर की करुणों मुशलमान भी कुफर के दोसी हैं इसलिए इसलामी फायदे से मौत की सजा के हकदार है उसी स्रणी में सारे सिया, हाजरा, बहाई, यजीदी, अहमदिया, आदे भी हैं जिन्होंने इसलामी कायदे से रंच मातर भी हटने या उसमें कुछ जोडने बदलने की कोशिस की है सो कटर इसलामी संगटन खुद मुस्लिम देशों में भी दूसरे मुसल्मानों को नियमित मारते रहते हैं तमाम मुसलिम बिद्वान भी इसलाम को एक चट्टान सा परिवरत तरनी मानते हैं जा इसलामी संगटनों की ओड़ से तमाम कारवाईयां भी कमोबेश एक जैसी होती है गाजस लेकर नाई जिरिया, सुडान, सिरिया, यामन, इराग, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, आदे बेविद देशों की घटनाएं कमोबेश एक रूप होती है एक सी सिकाते, एक जैसे कारणामी सबका निसकर से ही निकलता है कि मुसल्मान खुद ही इसलामी मतबात के पहले सिकार है दुनिया में इसलाम का राजनितिक वर्चस बढ़े या बना रहे इसके लिए उन्हें सस्ते इंधन की तरह इस्तेमाल किया जाता है इस पर कम से कम गैर मुसल्मानों को तो ध्यान देना चाहिए उन्हें अपने और आम मुसल्मानों के बेहित में उस संपूर राजनितिक मजवी विचारतंत को कट घरी में खड़ा करना चाहिए जो सहलाना हजारो निरी लोगों की बली देता है तो आज के लिए इतना ही नमस्का धन्यवाद